एक बार की बात है, एक गाओं में एक बुढ़ा किसान रहता था, उसका एक निकम्मा बेटा था, जो की बहुत जादा आलसी और कामचोर था, वे अपने पिता जी के पैसों को मौज मस्ती में उड़ा देता था, उसके पिता जी को यह बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगती थी, और फिर उन्होंने एक तरीका सोचा, उन्होंने अपने बेटे को बुलाया और गुस्से से कहा, तुम आज कहीं से शाम तक पैसे कमाक कर लाओ, वरना घर मताना, लड़का बहुत जादा आलसी और कामचोर था, वे एक पेड़ के नीचे जाकर सो गया, जब उसकी आप खुली, तो उसके पिता के कहे शब्द यादा है, फिर वे अपनी मा के पास गया, और अपनी मा को सारी बात बताई, उसकी बात सुनकर मा ने उसे कुछ पैसे दिये, और बोला, ये पैसे ले जाकर उनको दे देना, और कहना, तुम्हारे महनत की कमाई है, लड़का वे पैस अपने पिता जी के पास ले कर गया, और बोला, पिता जी, ये मेरे महनत की कमाई है, उसके पिता जी समझ गये थे, तब उन्होंने कहा, ठीक है, जाओ ये पैसे, कुए में फेक दो, लड़के ने बीना सोचे समझे, पैसे को कुए में फेक दिया, फिर पिता जी ने मा को मा के भेज दिया तब लड़का अपने बेहन के पास पैसे मांगने गया उसकी बेहन ने भी उसे कुछ पैसे दिये उन पैसों को लड़का अपने पिता जी के पास लेकर गया पिता जी ने इन पैसों को भी कुए में फेकने को कहा लड़के ने फिर से इन पैसे को कुए में फेक अगले दिन पिता जी ने बेहन को भी कहीं भेज दिया अब लड़का सोचने लगा कि पैसे कहां से लाए बहुत ही मुश्किलों से उसे एक काम मिला पर दूसरों का समान ढोने लगा उस काम करने के उसे कुछ पैसे मिले इस पार में बहुत खोश था उसने अपने पिता जी को ये पैसे दिये पिता जी ने फिर से इन पैसों को कुँए में फिकने के लिए कहा परन्तो इस बार लड़का गुस्से में आ गया उसने अपने पिता जी से कहा पिता जी यह मेरे मेहनत की कमाई है मैं इसे कैसे फिक सकता हूँ पिता जी मुस्कुराय और उन्होंने कहा बेटा तुम जो इतने दिन से पैसे उड़ाय जा रहे थे और बिना सोचे समझे उवे में फेके जा रहे थे वे भी मेहनत की कमाई थे अपने पिता की बात सुनकर लड़के को पैसे कमाने की कीमत समझ में आ गई और उसे अपने की ये बेपश्तावा होने लगा दोस्तों एक पिता बहुत मेहनत से बहुत संहर्ष करके हम लोगों के लिए पैसे कमा के लाता है हमें उनकी इस मेहनत और संहर्ष के कदर करने चाहिए माँ और बाप दोनों मिलकर संहर्ष करते हैं तब जाके एक बच्चे की परवरिश होती है दोस्तो आपने इस कहाने से क्या सिखा मुझे कॉमेंट बॉक्स में जुरूर बताईएगा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो सस्क्राइब, लाइक और शेयर जुरूर कीज़ेगा थैंक यू फूर वाचिए